इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं तेरा जन्वरी 2022 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूं कि मैं विशेश असाधारण और अलोकिक हूं मैं घोषना करता हूं कि मैं विकास के नए सत्रों में चल रहा हूं मैं स्थिर नहीं रहता और नहीं पुराने चीजों को पकड़ के रखता हूं मैं यह जानने के लिए खुला हुआ हूं कि इस्वर के पास मेरे लिए बहतर योजना है अब सर के नए दर्वाजे नए और अनुग्रय के नएस्तर यहां और अप एशु के नाम पर हैं यह मेरी घोशना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोक्ती ईश्वर का जीवन मुझ में है मुझ में शक्ति शाली रूप से काम कर रहा है उसने मुझे जीवन स्वतंत रूप से और बिना सीमा के आनन लेने के लि या मेरे खिलाब सफलता पूर्वक नहीं आ सकता कोकि मेरे पास ईश्वर का अजे जीवन मुझ में है हालिलुया मैं जैसा कहूंगा मुझे इश्व के नाम पर वही मिलेगा मैं मजबूत हूं मैं स्वस्त हूं मैं धन्य हूं मैं शक्तिशाली हूं मैं अभिशिक्त हूं मैं मैं इश्वर को प्रिये हूं मैं इश्वर और मानोजाति का कृपा पात्र हूं मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं ना कि जो मैं देखता हूं मैं एक अनमोल बीज हूं मुझे अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है मेरे प्रभु के दर् से भरा हुआ हूं और बुढ़ापे में भी प्रभु में हरा हूं मैं ताजा और सम्रद होंगा मेरा पत्ता कभी नहीं मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एशु के नाम पर करता हूं संपन हो जाता हूं एशु के नाम में चीज़े हमेशा मेरे लिए काम कर रही है मैं मसी शिरुवास्विकार करता हूं एसु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूं मैं आत्मा हूं मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरी मेरते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को आग्या देती है मेरा अंतर्मन सुनता है पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देत और मेरा शरीर पालन करता है इश्वर का अविनाशि जीवन में स्पश्ठ और व्यक्त है मैं अपने शरीर के हर विवरान के लिए मैं अपने मनोभाव से बात करता हूं मसी के मनोभाव की तरब परिपूरण हो जा और मैं तुम्हें मैं वीश्वर के सद्ध द्वारा सन्रेखित करने की आग्या देता हूं मैं अपने कांडरा अर्थासनायू और नसों के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपनी मानस्पेश्यों और साइसनायू बंधन को ताकत बोलता हूं मैं अपने दिल से बड़ी जीवन शक्ति की बात कहता ह मैं सामान्य वेंटिलेशन अर्थात वायू संचार और छड़काव अनुपात बनाये रखने के लिए अपने फेफडों और उतकों से बात करता हूं मैं अपनी किड्नी को परिपूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हटकोशिका में जीवन है मेरी हड़ी जोड और उपास्थी संरेकित मजबूत और दृड है मेरी उंगलिया पुद्कृस रूप से कारी कर रही है मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देती है मेरे कान इस्टतं काम कर रहे हैं मेरी त्वचा एक नए जन्मे बच्चे और ईश्वर की संदर्ता के समान चिकनी और स्वस्थ है मेरे बाल कोश कड़े हो गए है मैं अपने बालों को अपने जगा में रहने के आगया देता हूं और जहां विकास की आश्टता होती है मैं अपने कोश में पृद्धी जारी क करता हूं मेरे दात मसुडे जवा बंद और तंत्री का और रत्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस्म है और अपने कारियों को सामान्य रूप से निश् लक्सम है और चया पंचे अप्सिष्ट उत्पाद नेमित रूप से उत्शर्जित होते हैं मेरी प्रजनन प्रनाली पर हुर्याप्त मात्र और गति शिर्ता शुक्रारवों का उत्पादन और जमा कर रही है मेरी प्रजिनन प्रणाली समय पर अंडे की कोशिकां का उत्पादन कर रही है जन्म तक घ्रून की रख्षार पोशन करती है मेरे शरीर का हर एक अंग हर एक कोशिका ठीक उसी तरह कारी करता है जिस तरह से ईश् मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरुपता कुरुपता हूँ मेरा पूरा मानोश शरी रचना विज्ञान, शरीर क्रिया विज्ञान, मसी एशु में परिपूर्ण है हालेलुया आमेन। मैं जानता हूं , मैं जानता हूं , फिता इस्वर मुझे प्यार करता है।